तो मेरे विद्यार्थी भाई बहन, अब हम लेखक परिचय पाकर आगे बढ़े। काव्य में संत रैदास जो ईश्वर के प्रति एकनिष्ठ भक्ति भावना जो उनकी है, उसके दर्शन होते हैं। उन्होंने अपने पदों में, रैदास का ये पद तो ठीक है, और पदों में भी ईश्वर के प्रति अपने अटूट संबंधों की <clears throat> पुष्टि की है, यानी अभिव्यक्ति की है। इस काव्य में आपको मैं बता दूं, हम जब उत्तर लिखेंगे प्रश्न का तब उसमें लिखना है, इस काव्य में उसका दास्य भाव प्रकट हुआ है। प्रभु के प्रति, ईश्वर के प्रति उसका दास्य भाव प्रकट हुआ है। इन पदों में उन्होंने जो जो उदाहरण देकर भगवान को बताया है वो हम आज करेंगे। तो शुरू करें। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बास समानी। <clears throat> मेरे भाई बहन, हम सब जानते हैं कि जो सुखड़ का वो होता है चंदन बनाने के लिए, उनमें पानी मिलाकर उसे घीसना पड़ता है, तब जाकर वो चंदन बनता है। तो यहाँ संत रैदास कहते हैं कि हे ईश्वर प्रभु जी, तुम चंदन हम पानी। चंदन और पानी को एक होना है। चंदन को घिस घिस कर संपूर्ण पानी के साथ मिलकर पानी को भी चंदन में मिल जाना है, यानी समर्पण भाव चंदन के साथ पानी जैसा है। चंदन के साथ घिसने पर भी चंदन की सुगंध, चंदन को पानी के साथ घिसते हैं तो उसकी क्या होती है, तो उसमें सुगंध व्याप्त हो जाती है। पानी का मूल्य बढ़ जाएगा चंदन के साथ जुड़कर। तो वो क्या रहा, समर्पण भाव रहा। हे प्रभु, आप चंदन है तो मैं पानी हूँ। आपकी सुगंध भक्ति भाव के माध्यम से मेरे संपूर्ण शरीर के अंग अंग में व्याप्त हो गई है, यानी कि जाकी अंग अंग बास समानी। हे ईश्वर, आप चंदन है तो मैं पानी हूँ। चंदन और पानी मिलकर हमारे हर एक अंग अंग को क्या करते हैं, संपूर्ण शरीर में आप मेरे व्याप्त हो गए हो। हमारी हर सांस ईश्वर के प्रति आभारी रही है, हमें पता है। दूसरी पंक्ति में कवि कहते हैं कि प्रभु जी, तुम घन बन, हम मोरा, जैसे चितवत चंद चकोरा। घनबन यानी, मैं आपको बता दूँ, घनबन यानी बादल, मोरा यानी मोर। वर्षा के समय जो बादल गिड़गिड़ाते हैं और वर्षा आने के समय जो मोर प्रसन्न होकर नाच उठते हैं, ऐसा कुछ वर्णन यहाँ पे हम करेंगे। कवि ने लिखा है, जैसे चितवत चंद चकोरा, यानी कि संत रैदास कहते हैं कि हे ईश्वर, आप मेरे लिए घनवन यानी कि बादल समान हो और आपको अपने, मैं क्या मानता हूँ अपने आप को? तो वो कहते हैं कि वन यानी जंगल, घन यानी बादल, वन यानी जंगल। आप मेरे लिए बादल जैसे हो और मैं अपने आप को जंगल का मोर मानता हूँ। घन यानी बादल, ध्यान दीजिएगा, घन यानी बादल, वन यानी जंगल का मोर मानता हूँ, मोरा यानी मोर। हे ईश्वर, जैसे आगे की पंक्ति, जैसे चितवत चंद चकोरा, यानी कि जैसे वर्षा ऋतु में काले बादलों को देखकर मोर मग्न हो जाते हैं, झूम उठते हैं, नाच उठते हैं, उसी तरह आपको निहार कर हे ईश्वर, आपको देखकर मेरा मन भी झूम उठता है, नाच उठता है। ये दूसरी पंक्ति में है चितवत चंद चकोरा। चकोरा पक्षी का नाम है। चितवत यानी देखना, मन से देखना, चितवत यानी देखना। जो चकोर नामक पक्षी है, तीतर जैसा जो पक्षी है, वो पूरे दिन ये चकोर नामक पक्षी चंद्र के सामने ही देखता है, ऐसा कहा जाता है। तो यहाँ पे रैदास कहता है कि हे प्रभु, जैसे चातक पक्षी चितवत चंद चकोरा, चकोरा यानी चातक, चितवत यानी चंद्र यानी चंद्र के सामने चंद्रमा को देखता रहता है, उसी प्रकार मैं भी सदा आपकी भक्ति में डूबा रहता हूँ। चितवत चंद्र चकोरा यानी मैं भी आपकी भक्ति में उसी प्रकार लीन रहता हूँ। <clears throat> आगे, प्रभु जी तुम दीपक हम बाती, जाकी ज्योति बरे दिन राती। यानी कि कवि कहते हैं कि हे प्रभु, मेरी भक्ति जो है, आपके प्रति मेरी जो भक्ति है वो कैसी है? दीपक में जलने वाली बाती की तरह है। ગુજરાતીમાં કહીએ તો દીવામાંની વાટ. દીપક યાની દીવો અને એમાં રહેલી વાટ આપણને ખબર છે, ઘી અથવા તેલથી આપણે એને ડૂબાડીએ, જેમ જેમ ઘી પૂરતા જઈએ, તેલ નાખીએ એટલી વાર રહે, પછી થોડા સમય પછી દીવો શું થઈ જાય? તો કે પોતે બળી જાય છે, આખી જ વાટ બળીને પૂરું થઈ જાય છે. એમ અહીંયા રૈદાસ કહે છે કે कहते हैं कि मेरी भक्ति दीपक ने जलने वाली बाट की तरह है। जिस प्रकार जाकी ज्योति बरे दिन राती, जिस प्रकार दीपक की बाती अपने आप को जलाकर दीपक के साथ बने रहने में सुख का अनुभव करती है, उसी तरह हे ईश्वर, मैं भी अपना अस्तित्व खोकर, जाकी ज्योति बरे यानी उसकी ज्योति जो है वो बुझ जाती है तो अपना अस्तित्व मिट जाएगा, अपना किसका बाती का अस्तित्व मिट जाता है, फिर भी वो आपके भक्ति की अभिलाषी है। आगे, प्रभु जी तुम मोती हम धागा, जैसे सो नहीं मिलत सुहागा। तो इस पंक्ति में रैदास अपने प्रभु को, ईश्वर को क्या कहते हैं? आप मेरे लिए मोती की बात है, मोती हमने देखे हैं, मोती शब्द आते ही हम सुंदर मोती जो दिखते हैं, धागा यानी दोरा या तो वो जो जुड़ता है वो माला, मोती की हमेशा माला रहती है। तो यहाँ वो कहते हैं कि आप मेरे लिए सुंदर और चमकदार मोती की भांति हो प्रभु, मैं आपको मोती मानता हूँ और अपने आप को वह धागा मानता हूँ जिसमें मोती परोए जाते हैं। माला बनाने के लिए हमको धागे में मोती परोना है। तो वे कहते हैं कि जिस प्रकार मोतियों की माला का धागा मोतियों से जुड़ता रहता है, जैसे सो नहीं मिलत सुहागा। तो मोतियों की माला का धागा जिससे जुड़ा रहता है, उसी तरह वे भी अपनी भक्ति के द्वारा भगवान के इस धनिष्ठ रूप से रहना चाहते हैं। वे ईश्वर से अपना जुड़ाव, मोती और धागा का जो जुड़ाव है माला में, वो जुड़ाव सोने और सुहागे का मेल जैसा। हमारे ગુજરાતીમાં પણ કહેવત है सोने पे सुहागा। एम सोने और सुहाग की मेल की संज्ञा देते हैं।